हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं आपका धन्यवाद कर सकूं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर में इसे शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूजफुल टिप। पहली यूजफुल टिप हमारी लहसुन को लेकर है। दोस्तों, इस तरह के टिप आपने पहले कभी नहीं देखी होगी, तो मैं आपको आज लहसुन की एक ज़बरदस्त ट्रिक बता रही हूँ। तो इसके लिए मैंने तीन से चार कली लहसुन की ले ली है और उसमें से एक बड़े लहसुन को मैंने कट कर लिया है। जिस लहसुन को मैंने बीच से कट किया है उसमें हम थोड़ा सा काला नमक लगा देंगे। देखिए, इस तरह से हमें इसमें काला नमक लगा देना है और हमें ले लेना है एक बड़ी सिफ्टी पिन। इसके लिए हमें बड़ी सिफ्टी पिन की ज़रूरत है। तो हम इसमें सभी लहसुन को पिरो देंगे। जितना लहसुन इसमें आ जाए उतना लहसुन हम इसमें पिरो देंगे। इसमें तीन लहसुन की कलियां आई हैं, तो मैंने इसमें तीन लहसुन की कलियां पिरो दी हैं। अब हमें ले लेना है लौंग। तो इसके लिए मैंने दो लौंग लिए हैं और इसे हम लहसुन की कलियों में लगा देंगे। देखिए, इस तरह से हमें लहसुन की कलियों में लगा देना है। ये हमारा सिफ्टी पिन बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों, इसे हमें कहाँ इस्तेमाल करना है, तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसे हमें कहाँ इस्तेमाल करना है। दोस्तों, सर्दियों का मौसम है और छोटे बच्चों को सर्दी बहुत जल्दी लग जाती है, जिससे उनके नाक से घड़-घड़ की आवाज़ आती है। तो जब वो सोते रहें तो उस समय उनके नाक के पास इसे आप रख दीजिए, जिससे उसकी महक उनके नाक पे जाती रहेगी। लहसुन भी गर्म होता है और लौंग भी गर्म होता है, तो जब इसकी महक उनके नाक पर जाएगी तो उनकी सर्दी और खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी और जो उनके नाक से घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही थी वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप चाहे तो इसे बच्चों के तकिए के नीचे भी रख सकते हैं। मुझे आपको इसे दिखाना था, इसलिए मैं इसे बिल्कुल सामने रखकर दिखा रही हूँ। आप चाहे तो इसे सिफ्टी पिन में न लगा के सुई धागे में पिरोकर भी लगा सकते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, कभी-कभी अचानक से हमारी ये रिफ़िल ख़त्म हो जाती है, तो हमें या तो मॉर्टिन लगाना पड़ता है या फिर हमें दूसरी रिफ़िल लगानी पड़ती है। और शाम के समय और शाम के समय काफ़ी मच्छर घर में प्रवेश करते हैं, तो आप एक छोटी सी टिप अपनाइए जो मैं हमेशा अपनाती हूँ। आप ले लीजिए एक टिक्की कपूर की और इसे आप इस छेद वाले हिस्से पर रख दीजिए और स्विच को आप ऑन कर दीजिए। आप देखेंगे कि जो कपूर की फ्रिक्वेंस है उससे घर में काफ़ी अच्छी महक आने लगती है और जो मच्छर हैं वो पूरी तरह से घर से चले जाते हैं। ये मैंने पर्सनली यूज़ किया हुआ है, मुझे ये बहुत ही पसंद आता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स पर बताइएगा कि आपको मेरी ये टिप कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, कभी-कभी आपने देखा होगा कि हमारे हाथ में, पैर में, गर्दन में या कमर पर गोल-गोल रिंग जैसा बन जाता है। देखिए कुछ इस तरह से, इसको हम दांत बोलते हैं और इसके लिए हम डॉक्टर के पास जाते हैं और ढेर सारे पैसे खर्च करते हैं इसका इलाज करने के लिए, और ये जल्दी सही नहीं हो पाता है। तो मैं आपको घर पे ही इसे आसान तरीके से ठीक करने का टिप बताती हूँ। तो इसके लिए आप ले लीजिए एक स्टील की कटोरी। स्टील की कटोरी के अलावा आप किसी और कटोरी का इस्तेमाल मत करिएगा। अब हम इसमें ले लेंगे एक चम्मच दूध। अब हमें इस्तेमाल करना है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को हमें कट कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से हमें इसे कट कर लेना है। अब हमें इसके आठ से दस बीज को इस दूध में डाल देना है। देखिए इस तरह से आप इसके आठ से दस बीज को दूध में डाल दीजिए और फिर आप इसे उंगलियों की मदद से अच्छे से दूध में मिला लीजिए। दोस्तों, इसके बीज में काफ़ी औषधीय गुण होता है। आप सोच रहे होंगे मिर्च तो तीखा होता है, मगर ये तीखा नहीं होता है। इसमें काफ़ी औषधीय गुण होते हैं जो दांत को पूरी तरह से ख़त्म कर देते हैं। तो आपको इसे अच्छी तरह से मिलाकर इस तरह से दांत वाली जगह पर गोल-गोल घुमाना है। आप इसे दिन में दो से तीन बार लगाइए। आप देखेंगे आपका पुराना से पुराना दांत दो से तीन दिनों में जड़ से पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। शिमला मिर्च के बीज में ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो दांत को जड़ से पूरी तरह से ठीक कर देते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, जब हम प्रेस का इस्तेमाल करते हैं तो इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं तो ये इधर-उधर गिरता रहता है और इसमें स्क्रैच भी पड़ जाते हैं और ये गंदा भी हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टिप बताती हूँ। पहले आप इसके तार को अच्छी तरह से मोड़ लीजिए और इसे प्रेस के बीच में इस तरह से डाल दीजिए। देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ उसी तरह से आप इसे पहले डाल दीजिए। उसके बाद आप ले लीजिए कोई भी पुरानी सी टोपी जिसका हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, या फिर ये कभी फट जाती है या फिर इसके धागे निकल जाते हैं तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आप इस टोपी को प्रेस का कवर बना दीजिए। आपको प्रेस के ऊपर इस टोपी को अच्छी तरह से कवर कर देना है।
अब ये पूरी तरह से सुरक्षित हो गया है। अब आप इसे कहीं पर भी रख दीजिए, ये अगर गिरेगा भी तो इसमें कोई भी स्क्रैच नहीं पड़ेगा और ना ही ये गंदा होगा। ये बिल्कुल सुरक्षित आपका ऐसे ही पड़ा रहेगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में बर्तन हमारा काफ़ी ठंडा रहता है और जब हम खाना बनाने जाते हैं तो इसे जब हम गर्म करते हैं तो हमारा गैस काफ़ी वेस्ट होता है, क्योंकि इसे गर्म होने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। तो आप जब भी सर्दी के मौसम में बर्तन को गर्म करिए तो आप पहले इसे उल्टा करके गर्म करिए, जिससे ये काफ़ी जल्दी गर्म हो जाता है। देखिए ये कितनी जल्दी गर्म हो गया है। इससे आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। दोस्तों, आपको मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.